सोलन में कोबिट संकट में कानून बेवस्ता बनाए रखने के लिए जिला पुलिस ने सकती करनी अरम कर दी है जो भी नीमों की अभेलना करते पाया जाता है उस पर पुलिस द्वारा सकत कारेवाई अमल में लाई जाती है कुरोना संकरमन पर निरंतन रखने के लिए पुलिस का ये विशेश अभियान अभी बीजारी है ये जानकारी सोलन के अतिरिक्ट पुलिस अधिक शक अशोक बर्मा ने मीडियो को दी उन्होंने बताया कि केंदर और राजे सरकार के दिशा निर्देशों पर सक्त करेवाई अमल में लाई जा रही है उन्होंने कहा कि नीमों की अ लेकिन सोलन के लोग उन नीमों को नहीं मान रहे थे इसलिए मास्क ना पहने वालों के अभी तक 725 चालान किये जा चुके हैं जिन में से अभी तक करीबन 3,65,000 रुपे बसूल भी कर लिए गए हैं उन्होंने बताया कि दो पहिया बाहाँ चालकों के हेलमट ना पहने पर 4 1,333 चालान किये जा चुके हैं और सीट पेल्ट ना लगाने वालों के 10,600 चालान किये गए हैं उन्होंने बताया कि उनका ये अभियान बविश्या में भी जारी रहने वाला है नीमों को तोड़ने वालों को किसी भी सूरत में बक्सा नहीं जाएगा लोगों को पहले जागरूप किया गया था कि मास्क अप्रयोग करें तो कुछ एक बहुत लोग ऐसे से जिनमें मास्क अप्रयोग लॉक्डान के स्पीरिड में नहीं किया है इस परकार के जो लोग हैं हमने 725 चालान काटे हैं और हमने 3,64,500 रुपे फाइन भी इंपोस किय है तो अब क्या है कि चालान करने के उपरां लोगों में काफी जागरूपता आई है अभी भी हम आगरे करते हैं कि लोग जब भी घर से बाहर निकले अपना मस्क अपना कारवे की जाए जो राजे सरकार और केंदर सरकार की गया लेंज हैं उनका हम पूरा-पूरा पालना क रहे हैं और उनके मताब के ही कारे कर रहे हैं पीरिड में सेंथ महन तक हमना जो विना हैलमेट के थे वह फॉर थाॉलन थृहंडर्ड थाडी थरी चालांस किये हैं और वैसे हम हमने जो लोगों में स्टोब की जो उलंग ना की हैं उसके बादे माहने तस हजार शे तो बती चालान किये हैं और अभी भी जो लोग इंद की हेलमेट की एस्कीट वेल्ट की लोग न करें हम रेगुलरली पुरे डिस्टिक में उनके खिलाब कारवाई करें चालान करें